नमस्ते फ्रेंट्स मिस्से सो मिकर वित्यू आइडेज में आपका स्वागत है आज मैं आपसे सोयवीन चंक्स की नेरेशिप शेयर करने जा रही हूं फ्रेंट्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करेगा फ्रेंट्स तथा प्लेलिस्टे करेगा तो चली देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं सबसे पहले एक बरतन में हम पानी को बहुत अच्छी तरह गरम करेंगे और गैस की फ्लिम को बंद कर देंगे उसके बाद किवल 50 ग्राम सोयवीन के चंक्स डाल देंगे उसके बाद इसे पूरी तरह ठंडा होने देंगे उसके बाद हातों से दबागर इसके पानी को निकाल लेंगे और चंक्स को हम मिक्सर जार में डालते जाएंगे इसी तरह सारे चंक्स डाल लेंगे उसके बाद इसे रूख रूख कर हम पीस लेंगे ध्यान से पीसी का क्योंकि ना हमें बड़े टुकड़े चाहिए और ना ही हमें एकदम पेश्ट चाहिए देखे इस तरह से एकदम टेक्श्चर होना चाहिए हमने इसे दरदरा पीस लिए है अब इसे हम साइड में रख देते हैं उसके पाद आगे का प्रोसेस करते हैं अब गैस पर एक लिटर दूद को हमने उबलने के लिए चढ़ा दिया है दूद में जब उबाला जाए तो फ्लेम को लोग कर देंगे अब इसमें कुछ फ्लेवर एट करेंगे तो मैंने थोड़ा सा कसूरी मिथी डाला है थोड़ा सा काली मिर्स का पॉडर डाला है आप चा दूद में हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे जब तक की दूद अची तरह फट ना जाए फिर निगर के बदले आप निबू का रस्पी इस्तेमाल कर सकते हैं अब इसे हम कपड़े में चाल लेते हैं कपड़े में डालने के बाद इसे नॉर्माल पानी से एक दो बार द चिप केंगे नहीं जिससे आपके सोयवीन के पनीर ठीक बनेंगे नहीं और देखने में प्रोसेस लंबा लग रहा है फ्रेंट्स लेकिन एक्चुल में है नहीं एक बाद आप जरू ट्राइ करिएगा जब भी इस रेसिपी को आपको बनाना हो सुबह सोयवीन के पनीर बना रहे हैं अब इसे मनपसंद टुकणों में काटते हैं काटते समय हमने देखा फ्रेंट्स पनीर भूर भूर होके कट रहे हैं और तूट भी रहे हैं क्योंकि मैंने एक लिटर में 100 ग्राम सोयवीन इस्तेमाल किया था तो मेरी गलती आप ना करें एक लिटर में आप 50 ग्राम सोयवीन का इस्तेमाल करें इस तरह से भूर भूर होके टूटे हैं इसलिए मैंने बहुत ही मोटे मोटे टुकणों में इसे काट कर रखा है अब चलिए इसे फ्राइ करके निकाल लेते हैं आप इसमें नमक डालकर स्नेक्स के रूप में भी खा सकते हैं वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है तो मैं नेक्स वीडियो में इसकी रेसिपी शेयर करूंगी इसकी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल में जुरू विजिट करिएगा फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए धन्यवाद